सुप्रभात, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे, मैं हूँ प्रीति सिंह। शुरुआत मुख्य समाचारों के साथ। कारोबारी सरोगेसी पर रोक लगाने वाले विधेयक पर आज राज्यसभा में होगी चर्चा। जलियांवाला बाग राष्ट्रीय स्मारक संशोधन विधेयक भी कार्यसूची में शामिल। दोनों विधेयक लोकसभा से पारित। चिटफंड संशोधन विधेयक पर लोकसभा में चर्चा आज भी रहेगी जारी। ग्राहकों को धोखाधड़ी से बचाने के लिए कानून में बड़े बदलाव का प्रावधान। वायु प्रदूषण और जलवायु परिवर्तन पर नियम एक सौ तिरानवे के तहत चर्चा भी एजेंडे में शामिल। राज्यसभा के 250वें सत्र के पहले दिन भारतीय शासन तंत्र में उच्च सदन की भूमिका और आगे की राह पर हुई विशेष चर्चा। सभापति एम वेंकैया नायडू ने सदन के कामकाज को और बेहतर बनाने के लिए दिए 10 सुझाव। प्रधानमंत्री की सांसदों से राष्ट्रीय दृष्टिकोण और क्षेत्रीय हितों के बीच संतुलन बनाने की अपील। सियाचिन ग्लेशियर के उत्तरी हिस्से में हिमस्खलन, सेना के चार जवान शहीद, दो पोर्टरों की भी मौत। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जताया गहरा दुख, गंभीर रूप से घायल दो जवान सैन्य अस्पताल में भर्ती। मध्यम वर्ग के लिए हेल्थ केयर सिस्टम पर विचार कर रहा है NITI Aayog. Health system for a new India report में आयोग ने किया जिक्र, कहा आयुष्मान भारत योजना से वंचित लोगों को मिलेगा नई प्रणाली का फायदा। संसद के शीतकालीन सत्र का आज दूसरा दिन है और दोनों सदनों के एजेंडे में आज महत्वपूर्ण कामकाज हैं। राज्यसभा के ऐतिहासिक 250वें सत्र के दूसरे दिन आज सदन में दो अहम विधेयकों पर विचार होना है। जलियांवाला बाग राष्ट्रीय स्मारक संशोधन विधेयक 2019 पर आगे की चर्चा होनी है, जबकि सरोगेसी विनियमन विधेयक 2019 भी आज सदन की कार्यसूची में शामिल है। इसके अलावा तीन विधेयक वापस लिए जाने के लिए भी एजेंडे में शामिल हैं। इनमें भारतीय आयुर्विज्ञान परिषद संशोधन विधेयक उन्नीस सौ सतासी, राष्ट्रीय मानव स्वास्थ्य संसाधन आयोग विधेयक 2011 और भारतीय आयुर्विज्ञान परिषद संशोधन विधेयक 2013 शामिल हैं। वहीं लोकसभा में चिटफंड संशोधन विधेयक 2019 पर आगे की चर्चा होगी, जबकि नियम एक सौ तिरानवे के तहत वायु प्रदूषण और जलवायु परिवर्तन पर चर्चा भी लोकसभा की कार्यसूची में शामिल है।
राज्यसभा के एजेंडे में जलियांवाला बाग राष्ट्रीय स्मारक संशोधन विधेयक 2019 शामिल है। पर्यटन मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने 7 अगस्त को विधेयक पर विचार का प्रस्ताव किया था। आज विधेयक पर आगे की चर्चा होगी। वो विधेयक को पारित करने का भी प्रस्ताव करेंगे। विधेयक के ज़रिए जलियांवाला बाग राष्ट्रीय स्मारक अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में संशोधन किया जाना है। ये विधेयक उस संस्था से राजनीतिकरण समाप्त करके राष्ट्रीयकरण करने का प्रयास है। इस संशोधन में स्मारक के न्यासियों में से किसी राजनीतिक पार्टी के अध्यक्ष का नाम हटाने का प्रस्ताव है। इसके अलावा लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष नहीं होने पर सबसे बड़े विपक्षी दल के नेता को न्यासी बनाने का उपबंध जोड़ा गया है। लोकसभा से ये विधेयक पारित हो चुका है। राज्यसभा में आज सरोगेसी विनियमन विधेयक 2019 पर भी चर्चा की उम्मीद है। इसमें कारोबारी सरोगेसी पर पूरी तरह रोक लगाने का प्रावधान है। हालाँकि कुछ शर्तों के साथ जरूरतमंद विवाहित जोड़ों को नैतिक सरोगेसी की अनुमति दी जाएगी। साथ ही सरोगेसी मामलों की निगरानी के लिए बोर्ड बनाने का भी प्रस्ताव है। प्रावधानों के उल्लंघन पर 10 लाख रुपए तक जुर्माना और 10 साल तक की कैद की सजा भी रखी गई है। वहीं चिटफंड संशोधन विधेयक पर लोकसभा में चर्चा आज भी जारी रहेगी। वित्त राज्य मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने कल विधेयक पर विचार का प्रस्ताव किया था। इसका उद्देश्य चिटफंड क्षेत्र का सुव्यवस्थित विकास करने के लिए इस उद्योग के समक्ष आ रही अड़चनों को दूर करना है। सदन में विधेयक पर विचार का प्रस्ताव करते हुए अनुराग ठाकुर ने कहा कि चिटफंड सालों से छोटे कारोबारों और गरीब वर्ग के लोगों के लिए निवेश का स्रोत रहा है। विधेयक में व्यक्तियों की संकलित चिट रकम की अधिकतम सीमा को एक लाख रुपए से संशोधित करके तीन लाख रुपए करने का प्रावधान किया गया है। वायु प्रदूषण और जलवायु परिवर्तन को लेकर मंगलवार को लोकसभा में नियम एक सौ तिरानवे के तहत चर्चा होगी। लोकसभा अध्यक्ष ने इस अल्पकालिक चर्चा के लिए मनीष तिवारी, पिनाकी मिश्रा, कुंवर दानिश अली और एन के प्रेमचंद्रन के नोटिस को स्वीकार कर लिया है और हाल के दिनों में दिल्ली एनसीआर समेत उत्तर भारत के कई इलाके गंभीर प्रदूषण की समस्या का सामना कर रहे हैं। और सीधा आइए हम चलते हैं संसद भवन परिसर। हमारी संवाददाता कृति मिश्रा ज्यादा जानकारी के साथ मौजूद हैं। कृति, आज के एजेंडे को अगर हम देखें तो चिटफंड संशोधन विधेयक पर लोकसभा में चर्चा आज जारी रहेगी और कारोबारी सरोगेसी पर रोक लगाने वाले विधेयक पर आज राज्यसभा में चर्चा होगी। बताइए कुल मिलाकर आज एजेंडे में क्या-क्या खास रहने वाला है?
जी हाँ प्रीति, देखिए अगर हम राज्यसभा की बात करें तो दो अहम बिल हैं जो आज राज्यसभा में आएँगे। एक जलियांवाला नेशनल मेमोरियल अमेंडमेंट बिल है और साथ ही साथ सरोगेसी रेगुलेशन बिल है जो कमर्शियल सरोगेसी है उस पर कंट्रोल करने के लिए, और साथ ही बिल में प्रावधान है national surrogacy state surrogacy board बनाने के लिए और किस तरह से जो सरोगेसी के बाद बच्चे होते हैं उनका अधिकार कैसे प्रोटेक्ट किया जाए। तो ये बेहद इंपॉर्टेंट बिल है जो राज्यसभा में आएगा। वहीं अगर हम लोकसभा की बात करें तो जो पोल्यूशन है उस पर आज चर्चा होगी। पिनाकी मिश्रा, मनीष तिवारी इस चर्चा की शुरुआत करेंगे। देखिए लगातार सरकार कदम उठाती आई है पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए और ये एक बेहद अहम मुद्दा बन गया है। नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम जो सरकार की तरफ से चलाया गया है, जिसमें टारगेट है कि साल 2024 तक तकरीबन जो पार्टिकुलेट मैटर है, पी एम टेन और पी एम टू पॉइंट फाइव, उसमें 20 से 30 प्रतिशत उसकी कमी आए, ये सरकार का लक्ष्य है। तो इन सभी बातों को लेकर आज लोकसभा में चर्चा होगी पोल्यूशन पे और साथ ही साथ चिट फंड अमेंडमेंट बिल जिस पर कल चर्चा हुई थी आज वो जारी रहेगी और उम्मीद है कि आज ये बिल पास हो जाएगा, जिससे जो चिट फंड सेक्टर है उसको रेगुलेट करके और किस तरह से उसकी ऑर्डरली ग्रोथ इंश्योर किया जाए, तो ये इंपॉर्टेंट बिल है जो आज लोकसभा में आएगा।
बिल्कुल
तो बेहद अहम दिल, दिन आज दोनों ही सदनों में।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया कृति आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, उस तमाम जानकारी को संसद भवन परिसर से हम तक पहुंचाने के लिए।
जी प्रीति।
वहीं राज्यसभा के ऐतिहासिक 250वें सत्र के पहले दिन सोमवार को भारतीय शासन में राज्यसभा की भूमिका और भविष्य की दिशा पर विशेष चर्चा हुई। भोजनावकाश के बाद चर्चा की शुरुआत से पहले सभापति एम वेंकैया नायडू ने कहा कि देश की संसदीय व्यवस्था में राज्यसभा ने बड़ी भूमिका निभाई है। आज ये मौका है कि सभी सदस्य ये अवलोकन करें कि हमने सफर में क्या हासिल किया और कहां कमी रह गई है। राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू ने उच्च सदन की पहली बैठक से लेकर अब तक के कामकाज और इस गरिमामय सफर में योगदान देने वाले लोगों को याद किया। उन्होंने सदन के कामकाज को और बेहतर बनाने के लिए 10 सुझाव भी दिए और कहा कि जनहित से जुड़े मुद्दों और विधेयकों पर चर्चा के लिए ज्यादा समय उपलब्ध हो। जरूरत के हिसाब से सदन के नियमों में बदलाव किया जाए।
As you all discuss the need to improve the functioning of this august House, I suggest some issues for your consideration in future. Adequacy of the number of sittings in the context of the House, meeting for about 60 to 70 days in a year now, keeping in view the nature and volume of legislations and time available for discussing issues of public importance. Number two, adequacy of the present rules of business of the House and changes required, if any. Number three, adequacy and effective, effectiveness of various instruments presently available for the members to present their views on legislative proposals and raising issues of public concern. Number four, adequacy and effectiveness of the present procedure currently being followed in the House. Number five, norms to be followed for enabling equitable and wider participation of members in the debates. Number six, ensuring that the members with the right background and abilities to enrich debates are sent to this House.
Number seven, ensuring self-discipline on the part of the members to ensure compliance with the rules of the business for orderly functioning of the House. Number eight, requirement of infrastructure support to the members to enable informed contribution to the debates in the House. Number nine, ensuring adequate presence of members in the House all through the proceedings and in the meetings of the department-related standing committee and other committees of the House. Number 10, technology adoption for improving the functioning of the members and for more lively conduct of the proceedings of the House.
भारतीय शासन व्यवस्था में राज्यसभा की भूमिका और भविष्य की दिशा विषय पर कल विशेष चर्चा की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुरुआत की। प्रधानमंत्री ने कहा कि संसद का उच्च सदन देश की विविधता और संघीय ढांचे को दिखाता है।
राज्यसभा के 250वें सत्र को लेकर राज्यसभा की भूमिका और भविष्य की दिशा पर सदन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विशेष चर्चा की शुरुआत की।
Members, I have to inform that I have received.
उन्होंने भारतीय लोकतंत्र के विकास में उच्च सदन के योगदान और महत्व के बारे में बताया।
आदरणीय सभापति जी और सम्माननीय इस सदन ने कई ऐतिहासिक पल देखे हैं, इतिहास बनाया भी है और बनते हुए इतिहास को देखा भी है और जरूरत पड़ने पर उस इतिहास को मोड़ने में भी इस सदन ने बहुत बड़ी सफलता पाई है। का गर्व करते हैं कि ये सदन है जहां से देश को बाबा साहब आम्बेडकर जैसे अनेक महापुरुषों ये भी देखा गया है
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि राज्यसभा ने हमेशा ही देश हित को सबसे ऊपर रखा है। इसी के चलते पिछले पांच सालों में सदन से तीन तलाक पर रोक, सामान्य वर्ग के लिए आरक्षण, जीएसटी और कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने जैसे विधेयक पारित हुए हैं।
कि एक लंबा कालखंड ऐसा था कि जहां विपक्ष जैसा कुछ खास नहीं था, विरोध भाव भी बहुत कम था, ऐसा एक बहुत बड़ा कालखंड है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि राष्ट्रीय दृष्टिकोण को केंद्र में रखकर राज्यों के हितों के बीच संतुलन में राज्यसभा की अहम जिम्मेदारी है।
और उस समय जो शासन व्यवस्था में जो लोग राष्ट्रीय दृष्टिकोण को हमने हमेशा ही केंद्रवर्ती रखना ही होगा, लेकिन हमें राष्ट्रीय दृष्टिकोण के साथ राज क्षेत्रीय जो हित है इसका संतुलन भी बहुत सटीक तरीके से बनाना पड़ेगा। उच्च परंपराएं निर्माण जिन्होंने की है उनका कोई राजनीतिक नुकसान नहीं का प्रयास है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि सदन की कार्यवाही सुचारू तरीके से चलाने के लिए बीजेडी और एनसीपी समेत कई दलों का गतिरोध के दौरान वेल में नहीं जाने के खुद से लिए फैसले की तारीफ की और सभापति को सदन की ओर से कार्यवाही में सहयोग का भरोसा दिलाया।
इस संकल्प के साथ मैं फिर एक बार इस महत्वपूर्ण पड़ाव पर सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। जिन्होंने यहां तक पहुंचाया है उन सबका धन्यवाद करते हुए मेरी वाणी को विराम देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
विशाल दहिया, Rajya Sabha TV.
धन्यवाद प्रधानमंत्री।
चर्चा में विभिन्न राजनीतिक दलों के सांसदों ने हिस्सा लिया। सदस्यों ने पार्टी लाइन से ऊपर उठकर उच्च सदन के महत्व और देश के सामाजिक आर्थिक परिवर्तन में योगदान पर बात की।
The Rajya Sabha is a permanent house. We have been designed in a manner to ensure continuity as only one third of our members retire every two years. We are thus able To build on our collective wisdom without having to start afresh after every general election. This gives us a mandate to strengthen ourselves continuously, to enhance the quality of our input on legislation and on resolving the challenges facing our country.
The first recommendation that Punchhi Commission made in regard to Rajya Sabha is that the essence of federalism lies in maintaining a proper balance of power in governance. And in this respect, the Council of States, that is Rajya Sabha, occupies a significant role. There is no doubt that Rajya Sabha is representative of states of the Union and is supposed to protect states' rights in central policy making, Punchhi Commission says.
चर्चा में हिस्सा लेते हुए राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश ने कहा कि सभी दलों की ज़िम्मेदारी है कि वो कार्यवाही में हिस्सा ले और बहस को सार्थक बनाए।
मैं चाहूँगा कि हम सब मिलकर यह गंभीर बहस का माहौल सदन में हमेशा बनाए रखें। इसके लिए राज्यसभा के रूल्स प्रोसीजर बुक में जो भी लगे वह आम सहमति से कोई रास्ता हमें निकालना चाहिए। समितियाँ मिनी संसद के रूप में और सक्रिय और प्रभावी हों, उसके लिए जो भी रिसर्च से लेकर और सुविधाएँ देना हो, मुझे लगता है कि एक एक साल या आगे के लिए जो आईआईएम, आईआईटी के लड़के वगैरह यंगस्टर्स जो आते हैं, उन्हें हम कैसे अपने सांसदों के साथ अटैच करें, जो हाउस उसकी व्यवस्था करे, वो हमें असिस्ट करें, तो शायद बहस की गुणवत्ता और बढ़े, सदन का सत्र समय बढ़े, बस इस शर्त पर कि सदन में गंभीरता से बिना व्यवधान उस बढ़े हुए समय का उपयोग हो।
दुनिया के सबसे ऊँचे युद्ध क्षेत्र कहे जाने वाले सियाचिन ग्लेशियर में हुए हिमस्खलन में भारतीय सेना के चार जवान शहीद हो गए। इसके अलावा दो पोर्टरों की भी मौत हुई है। कल दोपहर हिमस्खलन में गश्ती दल के आठ जवान चपेट में आ गए। जवानों को बचाने के लिए सेना ने तत्काल रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया। रेस्क्यू में बचाए गए जवानों को सैन्य अस्पताल में हेलीकॉप्टर के ज़रिए पहुँचाया गया, लेकिन इलाज के दौरान चार जवानों और दो अन्य पोर्टरों ने दम तोड़ दिया। बाकी बचे दो अन्य जवानों का इलाज अब भी जारी है। काराकोरम क्षेत्र में लगभग बीस हज़ार फीट की ऊंचाई पर स्थित सियाचिन ग्लेशियर विश्व में सबसे ऊँचा सैनिक क्षेत्र माना जाता है, जहाँ तापमान अमूमन शून्य से माइनस साठ डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है। हादसे पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने गहरा दुख व्यक्त किया है। रक्षा मंत्री ने ट्वीट किया कि सियाचिन में हिमस्खलन के कारण सैनिकों और पोर्टरों के निधन से गहरा दुख हुआ। मैं उनके साहस और राष्ट्र की सेवा को सलाम करता हूँ। उनके परिवारों के प्रति मेरी गहरी संवेदना।
सरकारी थिंक टैंक नीति आयोग देश के मध्य वर्ग के लोगों के लिए नया हेल्थ केयर सिस्टम तैयार करने पर विचार कर रहा है। नीति आयोग ने कहा है कि इस नए सिस्टम का लाभ ऐसे लोगों को मिलेगा जो वर्तमान में लागू सभी योजनाओं से वंचित हैं। नीति आयोग का कहना है कि नए सिस्टम में उन लोगों को कवर किया जाएगा जो हाल ही में लॉन्च की गई आयुष्मान भारत योजना में शामिल नहीं है।
Our health system, like many other parts of the society, marked with a huge dualism. We haves and we have nots, you know, and, and the dualism meaning that, uh, you know, there is this 2% who go to the best hospitals, etc., but the rest, uh, you know, eight stops and uncaring. So how do we how do we eliminate this dualism in our society, in our health system? And I think that's the key uh, that we need to get at.
This book focuses on two key components of the health system, financing as well as organization and provision of health service delivery. Specific recommendations regarding health financing in general and risk pooling in the health sector in particular, strategic purchasing, health service organization and provision and digital health are detailed in the book.
India is the country we've done by far the most work in, and I'm, I'm pleased to say uh, that the improvements in the Indian health system uh, over the last decade have been very, very significant. Uh, uh, it was referred to that uh, new vaccines have been introduced uh, uh, for diarrhea, pneumonia. Uh, the vaccine coverage, uh, even in some of the states where the coverage level was quite low, uh, has been improved quite substantially. Now, almost 90% uh, coverage.
Bill and Melinda Gates Foundation के को चेयरमैन बिल गेट्स ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से दिल्ली में मुलाकात की। गेट्स इन दिनों तीन दिन की भारत यात्रा पर हैं। इस दौरान वो यहाँ अपने फाउंडेशन के कार्यों की समीक्षा कर रहे हैं। बिल गेट्स के साथ मुलाकात के बाद प्रधानमंत्री ने ट्वीट करके उनसे मुलाकात पर खुशी जताई। प्रधानमंत्री ने कहा कि बिल गेट्स के साथ उनकी अद्भुत बैठक हुई। उनके साथ हमेशा विभिन्न विषयों पर बातचीत करने में खुशी होती है। अपने अभिनव उत्साह और जमीनी स्तर के काम के माध्यम से वो हमारे ग्रह को एक बेहतर स्थान बनाने की दिशा में लगन से योगदान दे रहे हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य और कल्याण मंत्री doctor Harshvardhan, Bill and Melinda Gates Foundation के सह अध्यक्ष बिल गेट्स के बीच मुलाकात हुई। मुलाकात के दौरान स्वास्थ्य मंत्रालय और फाउंडेशन के बीच सहयोग पत्र पर हस्ताक्षर हुए। इस दौरान हर्षवर्धन ने भारत के डिजिटल हेल्थ मिशन से बिल गेट्स के जुड़ने की अपील भी की। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि 2025 तक 26 अरब डॉलर लागत के रक्षा उद्योग के लक्ष्य को देश हासिल कर लेगा। बैंकॉक में कल वाणिज्य, भारतीय वाणिज्य संघ द्वारा इंडिया राइजिंग विषय पर आयोजित व्यापार सम्मेलन को संबोधित करते हुए उन्होंने ये बात कही। उन्होंने कहा कि मेक इन इंडिया पहल के तहत रक्षा क्षेत्र को बहुत महत्व दिया गया है।
Government of India is committed to work towards achieving a 26 billion US dollars defense industry by 2025. In order to reduce dependency on imports, the defense sector has been identified as one of the most prominent sector under Make in India initiative to, to realize $5 trillion economy by 2024. The objective is to promote self-reliance and self-sufficiency in defense manufacturing through identification, incubation, innovation, integration and indigenization as the Panchatattva of defense.
Rajnath Singh ने आसियान देशों के रक्षा मंत्रियों की छठी बैठक को भी संबोधित किया। इस अवसर पर उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय समुदाय का आह्वान किया कि वो आतंकवादियों के ठिकानों और नेटवर्क को तबाह करके उनके वित्तीय स्रोत को समाप्त करें और उनकी आवाजाही पर रोक लगाकर क्षेत्रीय सुरक्षा को सुनिश्चित बनाएं। और अब बात पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन को लेकर खास पेशकश की। भारत सोलर और पवन ऊर्जा से चीन और अमेरिका के मुकाबले ज्यादा जीवन बचा सकता है। दरअसल चीन और अमेरिका में कोयले से बहुत कम बिजली उत्पन्न होती है। वहीं हमारे देश में कोयले के प्लांट से करीब सत्तर फीसदी बिजली पैदा होती है। इन प्लांट में फिल्टर नहीं होने की वजह से भारत में कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर बढ़ता जा रहा है। ये बातें हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के एक शोध में सामने आई हैं। पालग्रेव संचार पत्रिका में प्रकाशित शोध में बताया गया है कि अगर भारत सोलर और पवन ऊर्जा को अपनाता है तो उत्तरी अमेरिका और यूरोप की तुलना में दस गुना अधिक जीवन बचा सकता है। राष्ट्रपति भवन में आईआईटी, एनआईटी और भारतीय अभियांत्रिकी विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान शिवपुर के निदेशकों के एक सम्मेलन का आज आयोजन किया जा रहा है। सम्मेलन शैक्षणिक संस्थानों के साथ राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के नियमित संवादों का हिस्सा है, जो एक सौ बावन केंद्रीय विश्वविद्यालयों और उच्च शिक्षण संस्थानों के कुलाध्यक्षों की अपनी क्षमता के तहत ये संवाद करते हैं। सम्मेलन में तेईस आईआईटी, इकतीस एनआईटी और आईआईईएसटी शिवपुर के निदेशकों के अलावा केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक और एआईसीटीई के प्रमुख अनिल सहस्त्रबुद्धे समेत कई हस्तियां शामिल होंगी। सम्मेलन के राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग ढांचा, इन संस्थानों की गतिविधियों में पूर्व छात्रों के योगदान और सहभागिता और संकाय और विद्यार्थियों को प्रवेश के मामले में महिलाओं के प्रतिनिधित्व को बढ़ाने के कदमों जैसे मुद्दों पर चर्चा की जाएगी।
और अहम अंतर्राष्ट्रीय खबरों में अमेरिका ने चार दशक पुराने अपने रुख में बदलाव करते हुए फिलिस्तीन में पश्चिमी तट पर बस्तियाँ बनाने के इजरायल के अधिकार का समर्थन किया है। अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो ने कल इस बात की घोषणा की। उन्होंने कहा कि अमेरिका अब ये नहीं मानता कि फिलिस्तीनी क्षेत्र में इसराइल की बस्तियाँ अवैध हैं। उधर इसराइल ने इजरायल के प्रधानमंत्री ने कहा है कि अमेरिका का बयान ऐतिहासिक भूल में सुधार है, लेकिन फिलिस्तीन प्रशासन ने अमेरिकी नीति का विरोध किया है। यूरोपीय संघ ने फिलिस्तीन क्षेत्र में बस्तियाँ बसाने की इजरायल की नीति की आलोचना की है। बात खास शख्सियत की, आयरन लेडी के नाम से मशहूर पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की आज जयंती है। इस मौके पर देश भर में कई कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने शक्ति स्थल पर जाकर श्रद्धांजलि दी। पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी, पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह, कांग्रेस की कार्यकारी अध्यक्ष सोनिया गांधी समेत कई नेताओं ने इंदिरा गांधी को श्रद्धांजलि अर्पित की। इंदिरा गांधी स्वतंत्र भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री थीं। अपने फैसलों की बदौलत इंदिरा गांधी ने राजनीति के वैश्विक मंच पर गहरी छाप छोड़ी। देश को परमाणु शक्ति बनने में भी इंदिरा गांधी की भूमिका अहम रही। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि दी है। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की आज जयंती है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने ट्वीट करके झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की जन्म जयंती के अवसर पर देश की वीरांगना की स्मृति को सादर प्रणाम किया है। उन्होंने लिखा कि अंग्रेजों के खिलाफ रानी लक्ष्मीबाई की वीर गाथा हमारी किंवदंतियों का हिस्सा रही है। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, हमारे संस्कारों का काव्य है। आज विश्व शौचालय दिवस है। इस मौके पर उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने ट्वीट करके विश्व शौचालय दिवस के अवसर पर देशवासियों से सामुदायिक स्वच्छता, स्वास्थ्य और सम्मान के लिए शौचालय का प्रयोग करने का आह्वान किया है। उन्होंने कहा कि ये हर्ष का विषय है कि महात्मा गांधी की 150वीं जन्म जयंती वर्ष में देश के गांवों को खुले में शौच से मुक्त करने का लक्ष्य प्राप्त कर लिया गया है। इस लक्ष्य की सफलता में सक्रिय जनभागीदारी की अभिनंदनीय भूमिका रही है। शौचालय महिला सुरक्षा, सम्मान और सामुदायिक स्वास्थ्य के लिए जरूरी है। शौचालयों को स्वच्छ रखें, उनका रखरखाव करें। राजधानी दिल्ली के प्रगति मैदान में उनतालीसवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय ट्रेड फेयर चल रहा है। आज इसे आम लोगों के लिए खोल दिया जाएगा। एक बार फिर यहाँ देश के अलग-अलग राज्यों की संस्कृति और कला का भरपूर नजारा देखने को मिलेगा। आप देखिए रिपोर्ट और फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।
उनतालीसवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय ट्रेड फेयर में इस बार की theme ease of doing business है। हॉल नंबर सात में थीम मंडप बना है। इसमें थीम आधारित कंपनियाँ भाग लेंगी।
फेयर में इस बार 38 राज्यों को जगह दी गई है। मेघालय इस बार फेयर में शामिल नहीं हुआ। इस बार ट्रेड फेयर पूरी तरह प्लास्टिक फ्री होगा और आने वाले लोग भी सिंगल यूज प्लास्टिक का प्रयोग नहीं कर पाएंगे।
कुछ एक तो ट्रेड फेयर में इस बार हम लोगों ने प्रयास किया है कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक का कम से कम प्रयोग हो, तो हम अपेक्षा करते हैं जो पब्लिक भी आ रही है वो भी इसका पालन करे, प्लास्टिक कैरी बैग्स वगैरह को कम लाए। और हम लोगों ने कोशिश की कि जो यहाँ वेंडर्स हैं वो भी उसको कम से कम प्रयोग करें और ना के बराबर करें।
यहाँ खादी की बढ़ती मांग को देखते हुए खादी गांव भी बनाया गया है। ट्रेड फेयर में हैंडीक्राफ्ट तो है ही, साथ ही आप यहाँ स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय की ओर से फ्री हेल्थ चेकअप भी करा सकते हैं।
ये जम्मू कश्मीर पवेलियन है, सरस है, हंगर है और जो बाहर आउटर साइड जो मार्केट एरिया है वहाँ हम लोग घूम चुके हैं। इसके अलावा यहाँ फ्री हेल्थ चेकअप भी है, तो वहाँ पे भी हम लोगों ने चेकअप कराया है। अभी तक बीपी टेस्ट हुआ है, दैट वाज नॉर्मल।
अभी हमने यहाँ पे ज़्यादा तो नहीं देखा, अभी जैसे सरस देखा है, ग्रामीण उद्योग केंद्र देखा है और बाहर की आउटडोर पर जो ओपन में शॉप्स लगी हुई हैं उन्हें भी देखा है और ये जम्मू कश्मीर का भी यहाँ पे आए हुए हैं।
अभी तो सांस्कृतिक हमारी संस्कृति से जो भी जुड़ा हुआ है, खादी से हमने शुरू किया है और बहुत अच्छा अनुभव रहा है अभी तक का। एंड इट इस बार वैसे बिजनेस आवर्स हैं तो बहुत अच्छा लग रहा है।
इसके अलावा मेले में कई जागरूकता अभियान और सरकार की योजनाओं जैसे make in India, startup India आदि के बारे में लोगों को बताने के लिए खास स्टॉल भी लगाए गए हैं।
हर साल की तरह इस बार भी ट्रेड फेयर में अलग-अलग राज्यों की संस्कृति और कला दिखाई गई है और साथ ही सांस्कृतिक कार्यक्रम भी आयोजित किए गए हैं। तो अपने परिवार के साथ आइए और इस ट्रेड फेयर का भरपूर मजा लीजिए। कैमरा पर्सन अमित राज के साथ मैं लीना शर्मा, Rajya Sabha TV, दिल्ली।